अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात, ज़ुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया सा ज़बरदस्त क्विक इजी झटपट मटन पुलाव। बहुत ही बढ़िया बनता है घर पर। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पुलाव बनाते हैं। चलिए, ये है 750 ग्राम गोश्त, धोया हुआ है, चर्बी निकाली हुई है, दो तीन पानी से मैंने धो लिया था। इसे मैं एक कुकर के अंदर डाल देती हूँ। इसमें डाल दीजिए चार कप पानी और नमक स्वाद अनुसार मैंने एक छोटा चाय का चम्मच डाला है और दो टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डालकर इसका ढक्कन लगा दीजिए और एक से दो फास्ट आंच पर सीटी खिला लीजिए। जब एक दो सीटी हो जाए तो स्लो आंच करके 10 मिनट तक पकने दीजिए। स्लो आंच पर जब 10 मिनट हो जाए तो चूल्हे को कर दीजिए बंद और अच्छा कंप्लीटली ठंडा हो जाए तो खोलकर चेक कर लीजिए। ये देखिए, हमें एकदम पूरी तरीके से नहीं गलाना है, जस्ट 80-90% तक मैंने गलाया है। जिस पतीली में मुझे बघारना था ना, तो मैंने उसमें पहले तेल डाल के बिरिस्ता बनाकर दो प्याज का निकाल लिया है। ये गरम मसाले हैं, एक बड़ी इलायची है, चार पांच लौंग, चार पांच काली मिर्च, दो तेज पत्ता, दो डंडी दालचीनी की डाल दीजिए, चार पांच हरी इलायची और एक छोटा चाय का चम्मच साबुत जीरा डाल दीजिए यही वाले तेल के अंदर और इसे फास्ट आंच पर तड़तड़ा जाने दीजिए। जब तड़तड़ा जाए तो यहाँ पर मैंने पांच स्लाइस करी हुई मीडियम साइज की प्याज रखी है, मैं वो डाल देती हूँ और वो डालकर बार बार चलाते हुए फास्ट आंच पर ये प्याज को फ्राई कर लीजिए। आपने तब तक फ्राई करना है जब तक हल्का कलर बस चेंज होना शुरू ही ना हो, जैसे हम कहते हैं ना पिंकिश कर लीजिए प्याज को। मुझे हल्का तेल कम लग रहा है तो मैं यहाँ डाल रही हूँ, टोटली ऑप्शनल है, आपने नहीं डालना तो कोई बात नहीं। साइड बाय साइड में यहाँ पर है ना छः सात हरी मिर्चियाँ ली है, उसे मिक्सर जार के अंदर डाल देती हूँ और एक मुट्ठी टाइटली पैक्ड कोथमीर यानी कि हरा धनिया डाल दीजिए। बहुत अच्छे से ब्लेंड कर लीजिए मिक्सर जार के अंदर बिना पानी डालकर और इसे साइड पर रख दीजिए। अच्छा, हरी मिर्चियाँ मैंने मैंने स्वाद अनुसार ली है, डेफिनेटली कम है बट मुझे स्पाइस ज़्यादा नहीं चाहिए, इसके लिए मैंने कम डाली, आप आपके हिसाब से डालिएगा। चलिए, प्याज पिंकिश हो चुकी है, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं डाल देती हूँ चार टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और इसे डालकर फास्ट आंच पर बार बार चलाते हुए तब तक पकाएं जब तक इसके कच्चेपन की खुशबू नहीं चली जाती। जब कच्चापन चला जाए तो यहाँ पर डाल दीजिए रूम टेम्परेचर पे एक कप दही। चूल्हा फास्ट आंच पर ही रखिएगा और कंटिन्यूस इसे इस तरीके से चलाते रहिए सो that ये कडल अप ना हो जाए और फास्ट आंच ही रखिएगा और इसे बार बार चलाते हुए तीन चार मिनट तक पका लीजिए। जब तेल छूटने लगे, आप देख सकते हैं तेल छूट रहा है ना ऊपर। भाई मैं तो ना आलू बिरयानी में भी <laughs> डालती हूँ और यहाँ पर पुलाव में भी डालती हूँ। तो यहाँ तेल छूट चुका है, मैं दो तीन आलूओं को छील निकाल कर ऐसे दो दो पीस या चार चार पीस करके डाल देती हूँ। नमक भी डाल दीजिए आलू के भाग का, और वो जो हमने पीस कर रखा है ना दरदरा सा हरी मिर्ची और कोथमीर को, वो भी डाल दीजिए इसके अंदर और सबसे पहले एक बार चला लीजिए। जब आप चला लें तो मिक्सर जार के अंदर वन फोर्थ कप जितना पानी डालकर उसमें चलाकर इसके अंदर डाल दीजिए और डालने के बाद स्लो आंच कर दीजिए और ढक कर इसे पंद्रह सोलह मिनट तक पकने दीजिए या तब तक पकाएं जब तक ये जो आलू है ना 80-90% नहीं हो जाते। मैं तो हमेशा 90-95% तक पका लेती हूँ। तकरीबन ये 700 ग्राम चावल है बासमती, दो तीन पानी से धो के और साफ पानी में मैं अभी भिगाने रखी हूँ। अभी आप देख सकते हैं आलू के बाद मैंने ये प्रोसीजर किया और आलू को भी 15-20 मिनट लगेंगे पकने के लिए, तब तक ये मैं 25-30 मिनट तक इसे भिगाने रखी हूँ। अब यहाँ ये है कि बासमती चावल मैंने 700 ग्राम लिए, आप चाहें तो 500 ग्राम ले सकते हैं और पौना थ्री फोर्थ के जी आप गोश्त ले सकते हैं या दोनों ही इक्वल कर सकते हैं, या चावल का मीज़ान 700 रख के आधा किलो गोश्त ले सकते हैं, ये टोटली आपके ऊपर है। अच्छा, तकरीबन 15-20 मिनट हो चुके हैं। बीच में मैंने एक बार 8-9 मिनट के बाद चेक कर लिया था तो आलू हुए नहीं थे लेकिन नीचे लग रहा था, तो मैंने वन फोर्थ कप पानी फिर से डाला और इसे स्लो पर ढक कर फिर से दम पर पकने दिया। अब तकरीबन ये आप देख सकते हैं तो 15-20 मिनट के अंदर है ना आलू 90 टू 95% गल चुके हैं और ये जो गोश्त अभी मैं यहाँ इसमें डाल देती हूँ तो ये भी तकरीबन 90% ही गली हुई है गोश्त, बाकी का हम अभी दम पर गला देंगे। अच्छा, अब यहाँ चूल्हा फास्ट आंच कर लीजिए और इसे बार-बार चलाते रहिए और 2-3 मिनट तक पका लीजिए। बीच में यहाँ मैं
थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया डाल देती हूँ।
मैं यहाँ जो गोश्त है ना उसे भून लेती हूँ, ज़्यादा नहीं, 2-3 मिनट तक ही भून रही हूँ क्योंकि ये जो सब मसाला है ये इसके अंदर भी जाना चाहिए ना गोश्त के अंदर। चलिए 2-3 मिनट हो चुके हैं तो यहाँ पर मैं पानी डाल देती हूँ। यानी कि मेरे पास तो सबसे पहले तो यखनी स्टॉक है, यखनी कहिए स्टॉक कहिए, तो वो मैं डाल रही हूँ तकरीबन सवा चार कप है। मैं इसके ऊपर पानी बिल्कुल भी नहीं डाल रही हूँ क्योंकि मुझे परफेक्ट लग रहा है। और अब मैं चावलों के भाग का नमक डाल देती हूँ। मैंने पहले चखा है कि क्योंकि पहले पानी भी डाला है ना यखनी के अंदर। अब इसके अंदर नमक डाल दीजिए और इसमें उबाल आ जाने दीजिए। जब उबाल आ जाता है तो चावलों को नितार कर इसके अंदर डाल दीजिए। अच्छा, अब बात यह है कि आप बोलेंगे कि आ, कैसे आप जज करेंगे कितना पानी डालना है। अब ये होता है ना, चावल भिगा के आपने आधे घंटे के लिए रखे तो पानी कम लगेगा। तो सबसे पहले आप जब भिगाने रखें ना तो जो कप है ना, एक कप स्टैंडर्ड कप रखिए, उससे आप पहले चावलों को माप लीजिए। तो मेरा तकरीबन साढ़े तीन कप था, तो मैंने उसके लिए सवा चार से साढ़े चार कप पानी डाला, तो आप उस हिसाब से देख सकते हैं। चलिए इसे फास्ट आंच पर पकने दीजिए। तब तक पकाएं जब तक ऑलमोस्ट ड्राई आउट नहीं हो जाता पानी। अच्छा, बीच में एक दो बार ही चलाइएगा, बार बार मत चलाइए और हल्के हाथ से चलाइएगा कि चावल ना टूटे।
और जब आप देखें कि ऑलमोस्ट ड्राई आउट हो चुका है पानी, चूल्हे को कर दीजिए स्लो आंच और जो बिरिस्ता मैंने पहले बनाकर रखा था मैं वो डाल रही हूँ, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। खूब सारी बारीक कटी हुई कोथमीर यानी कि हरा धनिया डाल दीजिए और चार पाँच छः हरी मिर्चियाँ मैंने फीकी है, ज़्यादा तीखी नहीं है, उसे स्लिट मारकर डाल देती हूँ क्योंकि मैंने ज़्यादा स्पाइस तो डाला ही नहीं था। अब इसे ढक दीजिए और इसे ढक कर ऊपर कुछ वज़न रख दीजिए। साइड पर मैंने तवा पाँच मिनट पहले है ना अच्छा गरम कर लिया था, तो पहले गरम कर लीजिएगा, इसके नीचे तवा रख दीजिए और स्लो आंच करके ढक कर इसके ऊपर कुछ वज़न रखकर
इसे 15-20 मिनट तक दम पर पकने दीजिए। जब 15-20 मिनट हो जाए
तो ये देखिए क्या बढ़िया भाप फूटी है। तो आप इसे एक बार, मैं तो इसे फोड़ना कहती हूँ, मतलब चावलों को ऊपर नीचे कर लीजिए और इसे नीचे का तवा सबसे पहले तो हटा दीजिए और चूल्हे को कर दीजिए बंद और मैं इसे पंद्रह मिनट तक एज इट इज ऐसे रहने देती हूँ। जब पंद्रह मिनट हो जाएगी तो फिर मैं इसे सर्व करूंगी। तो चलिए पंद्रह मिनट हो चुकी है और अब इसे आप क्विकली एक बढ़िया सी प्लेट के अंदर निकालें और सर्व करें। तो ये बन गया हमारा मज़ेदार सा लज्जतदार और डिलीशियस mutton pulao. बहुत ही ज़बरदस्त घर पर बनता है। अच्छा, मैंने ना बिरिस्ता बनाया था, आपने स्टार्ट में देखा, आपने नहीं बनाना है और आपके पास रेडी हो तो आप वो डाल दीजिएगा, और नहीं भी आपने बिरिस्ता डालना है तो आप स्किप कर सकते हैं, लेकिन बिरिस्ता डालने से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और दूसरी बात, हरी मिर्चियाँ अपने स्वाद अनुसार डालिएगा, मैंने कम मिर्ची डाली है, आप आपके हिसाब से डालिएगा। जब भी मैं किसी भी तरीके का पुलाव बनाती हूँ ना, चाहे वो मटन हो या चिकन हो, उसके साथ में ये जो गुड़ इमली की जो खट्टी मीठी वाली प्याज का जो कचुम्बर आता है उसी के साथ सर्व करती हूँ। वैसे ये मैंने मेरे चैनल पर बनाकर अपलोड किया, आप लोगों के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल देती हूँ, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। और हाँ, मैंने बहुत सारे पुलाव की डिफरेंट स्टाइल्स के पुलाव की रेसिपी मेरे चैनल पर अपलोड की, आप लोगों के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। अगर आप आलू नहीं डालना चाहते तो टोटली स्किप कर सकते हैं, आलूओं का स्टेप स्किप कर दीजिएगा और वो पंद्रह बीस मिनट भी पकाने की ज़रूरत नहीं है। जब आप प्याज डाल दें और दही पका लें, उसके बाद कोथमीर यानी कि हरा धनिया और मिर्ची का वो पेस्ट डाल दीजिए। उसके बाद डायरेक्टली आप ये जो गोश्त है वो डाल दीजिए नाइन्टी परसेंट पका हुआ, और उसे चार पाँच मिनट फ्राई कर लीजिएगा तेल के अंदर और उसके बाद आगे का प्रोसीजर कीजिएगा।
तो है ना मज़ेदार रेसिपी आज की। अगर ये रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कीजिए इस वाले वीडियो को, उससे ज़्यादा अच्छी लगे अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।